हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का सबसे पहले तो आप सबको थेंक्यू कि आपने मेरा काम को इतना एप्रेशेट किया मेरा चैनल को ग्रू होने में सपोर्ट किया और आज मैं यह जो वीडियो बनाने जा रहा हूँ यह सब आप लोग का मेसेज का ही रिप्लाई ही मान लीजिए दोस्तों आप लोग साइब जानते हैं कि पेंटिंग बनाने में तिन से चार घंटा लग जाता है और मैं यह एक तिन में खतम नहीं करता जब भी टाइम मिलता है फुर्शाथ मैं थोड़ा-थोड़ा करके खतम करता हूँ एक ही साथ बैटके तीन-चार घंडा काम परना पॉसिबल नहीं है कि उतना टाइम नहीं मिलता कुछ दोस्तों का यह भी कहना है कि आप वीडियो को स्पीड कर देते हूँ दोस्तों जैसे कि एक प्रेंटिंग बनाने में 3-4 घंटा लगता है वह इसे वीडियो भी 3-4 घंटे का ही बन जाता है और मैं सिब जो स्मर्च पार्ट रहता है उसी को स्पीड करता हूँ क्योंकि उसमें वीडियो का लेंद कम हो जाता है 30 से 35 मिट तक और बाकी जो स्टार्टिंग का जो प्रोसेस है वो तो नॉर्माल स्पीड ही रहता है और एक मेसेज मुझे बहुत आता है कि आप ब्रस से यार करो या कोई लिंक भेजो स्मजब्रस डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको अगर फ्री स्मजब्रस चाहिए तो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं और काफी सारे साइट से हैं जहांसे आप फ्री मैं ढाउनलोड कर सकते हैं ऐसे अपको येढले आपको यह प्रोलिम होगा कि आपको पता नहीं चलेगा कि यह ब्रस सही है या नहीं इसमें कि आप पहले उसको डाउनलोड करेंगे फिर इंस्टल करेंगे फिर कोई इमेज निकाल कि उस पर आम काम कीजेगा कि यह काम कर रहा है कि नहीं तो क्यों आप फोटोशेप के कुछी जो डिफर्ट ब्रस रहते हैं उसको यूज करें या खूद अपना ब्रस बनाए जनरले आपको दो ही ब्रस का जरुरत है पूरे स्मर्ज पैंटे लिए एक हैर ब्रस और दुसरा जो है वो स्कीन के लिए जो आप स्कीन में यूज करेंग वो वो भी फोटोशेप में है बाई डिफर्ट है अगर आप खूद बनाना चाहते हैं अपना सेटिंग के हिसाब से जिसको अब बनाए शेप करकर रखें बाद में इसको यूज कीजिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले तो मैं अपना सारा ब्रस को रिसेट कर देता अब यह जो है यह सारे फोटोशेप के डिफर्ल ब्रस हैं जो पहले से इंस्टल है इसमें से कुछ आपके काम में आ सकते हैं जैसे कि यह इसको आप स्कीन में यूज कर सकते हैं है इसको भी आप स्कीन में यूज कर सकते हैं है फ्यार ब्रस के लिए इसको यूज कर सकते हैं यह भी यूज हो सकता है और कपड़ा के लिए कलत के लिए 33 63 यह इसको अपपड़ा में यूज कर सकते हैं यह आप स्कीन में यूज कर सकते हैं और ये जो है इसको आप थ्यार में यूचिए सकता है अगर आपको इसको यूजने करना है खुद का ब्रस बनाना है ठीक है चलिए एक न्यू फाइल लीजिए पिक्सल 200 वाय 300 ब्रस लीजिए आपके च खुद्धा रच फांच फ़िक दो पांच बाß लीजिए वाट परांच बाषिस कुछे प्ये एडिट रिपाइन ब्रस प्रिसेट और इसको आप नाम लिखते हैं है ठीक है अब शैन ने वह इसा ही करेंगे इसको से एडिट रिपाइन ब्रस प्रिसेट एर ब्रस टू तो यह दो ब्रस हमने बनाए है वान टू थे वान एक्सलाइन इसको हम यूज करेंगे इसको हम यूज करेंगे स्कीन चलिए यह एक इमेज है मेरे पास इस पर हम काम करते हैं निमिज का टक्ट्चर अच्छा है इसको में डूपलिकर कर लेते हैं तो यह स्मूज ब्रस को पित लिए यह ब्रस क्यें ब्रस तर्ड़सटे हैं 12 tartTY तर्ड़स ब्रस कोई आप जाव शर्लिकर नुक्र ब्रस को थबस्ट हो पित करोजार ब्रस झाल झाल यह काम कर रहा बड़े हैं से तो इसके लिए आपको पहीं पे जाके डाउनलोड करने के जड़त नहीं है या ब्रस को लेकर वोल रोने के जड़त नहीं है यह जो ब्रस है फोटोसप में पहले से आप उसी को यूज कीजिए यह मेंसेज मेरे पास बहुत आता है कि आप स्माज ब्रस से आप कीजिए या कोई डाउनलोड रेंद देजिए दोस्तों यह आपके सिस्टम के पहले से हैं बस इसी को यूज कीजिए कि अज़ जो जाप कीजिए अज़त्व कि अज़त्य बस जाप औाल कि अज़त्यों कि अज़त्यों देख रहे हैं यह बढ़िया काम कर रहा है मैं बस ऐसे स्पिडुली कर दे रहा है अब तो दिखाने के लिए अब आराम से किजिएगा लंबा स्टोग मत लीजिए छोटा-छोटा स्टोग लीजिएगा मैं जाराम से कि कीृछ धर लीजिए झाल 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 स्कीन हो गया, क्लोथ हो गया, अभी आते हैं हैर के, तो हमने पहले से ही यहारबस बना रखे हैं, उसी वो सिलेक्ट रहे हैं, 132, 137, यह बनाए है है हम, यह बनाए है, तो फेले इसको लेखने हैं, यह काम कर रहे हैं, ओपासिटी को हम करते है, 90, क्योंकि हमको थोड़ा फ्रो जाला चाहिए, रहे हैं, रहे हैं, अलका हलका, फ्रोपी, कर दो कर दो आप आराम से कीजिएगा मैं खली आपको दिखाने के लिए यह कर रहा हूं आप यह दिखा रहा हूं कि यह काम कर रहा है और आप फुद अपना हैरवस बना सकते हैं ऐसी कर दो कि पता है कि यह कर दो थाओ उर रहा है पुदुद इसके लिए अूर दो आप दो चुदिएगा रहा हूं कि यह बड़ी हाकाम करता है और जैसे मैं पहले से बोल रहा था कि और एक ब्रस है यह प्रस्ट जो पहले से फोटो सब्सक्राइब है यह है इसको आप यह प्रस्ट की तुर पर जूज कर सकते हैं और जो मुझे ज्यादा कमपूटबल लगता है वो है यह आप किसी को हैर में यूज कर सकते हैं तो करकर दखते हैं बस अब थोड़ा आराम से किजिएगा अपहले आपको देखा रहा है कि बिना कोई डाउनलोड किये हुए जो पहले से है उसी को यूज करके भी हम स्वाइश्मेंटिंग आराम से देखते हैं बस अपासिटी का दियां लखेगा जो स्मर्च का स्ट्रेंथ है यह हैर के लिए आप नाइन टू टू नाइंटिफाब रखिए एटिफाइब टू नाइटिफाइब रखिए लेकिन अगर आप स्कीन पर कर रहे हैं तो 20 से 35 जो मुझे कमपटबल लगता है 20 से कम पिने होता है और 35 से ज्यादा होने से भी मैस हो जाता है तो अगर आप क्लॉथ पे कर रहे हैं तो 30 to 50 स्ट्रेंग्ट 30 to 35 सभी रहता है मगर फिर भी कुछ फोटो होते हैं जो ज्यादा ग्रेनी होते हैं तो उसमें स्ट्रेंद थोड़ा बढ़ाना पड़ता है तो आप देख लिएगा वह तो हमेंशा डिपर करता है आपका इमेज के साइज के हिसाब से इमेज का फोटो का नहीं है तो आपका आउट्पूट अच्छा नहीं आएगा देखिए बहुत बढ़िया काम कर रहा है अब यह दो डिफल प्रस जो हैं फोटोशुप में पहले से अब इसी को यूज करके बढ़िया पेंटिंग बना सकते हैं जैसे कि दोस्तों आप लोग बोलते हैं कि आप बोई सबर नहीं करते हैं तो एक्चल में क्या होता है मेरे पास टाइम बहुत काम रहता है एक बीडियो बनाने के लिए मुझे तीन दिन चार दिन साथ दिन हो सकता है एक बीडियो एक दिन में भना ले एक दिन में खतम हो जाए यह झाता तो वहता नहीं है इसे को अभी थोड़ा साम को थोड़ा कल दिन चार दिन और जैसे कि एक बंटिंग को खतम करने में तीन से चार खुंटा लगता है निनुम अगर आपको एक अच्छा उट्फूट निकालना है तो इसलिए मैं वह इसा बने केड़ पाता हूं जब भी टाइम मिलता है थोड़ा बैस में या 15 मिनिट मैं वह से काम कर लगता हूं देखिए यह बड़े आकाम कर दा है तो ठीक है दस्तु आप यूज कीजिए यह दो प्रस फोटोशुप में पैंटिंग बनाए है इसी वीडियो के कॉमेंट्स में आप अपना फोटोश जो बनाए है यह दोनों प्रस के तुरू उसको डाली है यह फिर अपना लिंक वीडियो के कॉमेंट्स में आप ट्राय कीजिए बनाए है इसको यह दो प्रस के मदद में और कोई सवाल है तो फिर कोमेंट्स में पूना सवाल देखिए हम फिर कोशिज करेंगे कि फिर कभी बोई सवाल करके आपका उनी सवालों का जवाब दिया जाएगा झाल rüिज झाल KONIEC KONIEC